नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चनल एस्कलेपियस अईरवेदा में दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं ओमेगा-3 से रिलिटेड जनकारी आज के सेशन में हम आपको बताएंगा ओमेगा-3 के बरे में तोस्तों सबसे पहले हम क्लियर कर दें कि ओमेगा-3 जो होता है यह फैटी एसीड यह हमारे बॉड़ी में नहीं बनता है यह बाहरी सोर्सिस से हमको लेना होता है जैसे फीस हुआ या नेचुरल पौधे जैसे शर यदि हम इसके बेनिफिट्स के बारे में बताएं आपको तो यह हमारे आखो के लिए बहुत ही करगर होता है आखो की रोश्णी और उसकी रेटिना के हल्थ के लिए काफी करगर मने जाता है इसके आलावा ओमेगा-3 जो है हमारे हार्ट के लिए बहुत अच्छा मने जाता हार्ट स्ट्रॉक होगरा के जो प्रोब्लम होता है वो नहीं होने देता है ओमेगा-3 जो है हमारे मस्तिस के लिए हमारे दिमाग के लिए काफी कारगर होता है यह हमारे दिमाग की कारे प्रणाली को चुस्त दुरुस्त करने में काफी सहयक है इसके अलावा हड़ियां जो स्कीन के लिए काफी फायदेमंद है इसकीन पर जो जुरियां हो जाती है उसको हटाता है इसके अलावा मुहासूं को नहीं आने देता है हमारे हेर के लिए काफी कारगर है ओमेगा-3 तो यह इसके हेल्थ बेनिफिट्स थे इसके अलावा यदि हम बात करें ओमेगा डॉक फूड कैटेगरी का प्रोड़क्ट है एक्षुली एडवलू प्यल जो है कई कैटेगरी का प्रोड़क्ट बनाता है जिन में से एक फूड कैटेगरी भी है उसी में ओमेगा-डॉक कैप्सूल आता है इसके इस्तमाल जो है यह हमारे दिमाग को और सजी को चुस दुरुस लखने के लिए यूज होता है यदि हम बात करें इसके इस्तमाल के तरीकों और शावधनियों के बारे में तो कमपणी के दुआरा बताया गया है कि इसे एक से लेकर दो कैपसुल को दिन में दो बार इस्तमाल करना है इसके अलावा डारेक्ट संडाइट से से बचा कर रखना है पैक खुलने के बाद एक महिने के अंदर में इसे इस्तमाल कर लेना है उसके अलावा ठंडे और सुखे इस्तान पीसे रखना है और यूज करने से पहले डॉक्टर से या एक्सपर्ट से जरूर कंसर्ट कर लें जोस्तों यह था ओमेगा 3 से लिएट कुछ जनकारिया और अच्छा लगा हो तो लाइक करें वीडियो को शेयर करें और इस चैनल में जो दोस्त नहीं है चैनल को पर सब्सक्काइब करें मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नहीं जनकारी के साथ है